नमस्कार, सुप्रभात, जय हिंद। मैं रवि मोहन शर्मा आप सभी का स्वागत करता हूं। आज हम लोग देख लेते हैं Current Affairs, और Current Affairs की इस दुनिया में आप सभी लोग आ चुके हैं। फटाफट से देख लेते हैं क्या Current Affairs है। सबसे पहले हम लोग एक बेहतरीन क्वेट्स के साथ में शुरुआत करते हैं। अगर एक बार आपने ठान लिया कि आपको जीतना है तो फिर आपको कोई नहीं हरा सकता, चाहे वो ओलंपिक का मैदान हो या जीवन की दौड़ हो, या तो ओलंपिक की दौड़ हो या जीवन की दौड़ हो। यदि आपने एक बार ठान लिया तो दोस्तों कोई नहीं हरा सकता। ठीक है, तो हमने परीक्षा की तैयारी ऐसे ही करनी है। चलिए फटाफट से हम लोग बढ़ लेते हैं। पहला प्रश्न आप लोगों की स्क्रीन पर, टोक्यो ओलंपिक में किसके द्वारा एथलेटिक्स में पहला स्वर्ण पदक जीता गया है? पहले स्वर्ण पदक जीतने की बात हो रही है, किसके द्वारा, मतलब खिलाड़ी का नाम पूछा गया है। तो पहला ऑप्शन है बजरंग पुनिया, दूसरा है रवि कुमार दाहिया, तीसरा है नीरज चोपड़ा और चौथा है पीवी सिंधु। तो दोस्तों आप लोगों को दिख रहा होगा ये बंदा, जल्दी से आप लोगों ने इसको देख लिया होगा। क्या नाम है इसका? नीरज चोपड़ा। नीरज चोपड़ा नाम है इसका। और इसने भाई क्या जीता है? पहली बार में ही सोना जीत के लाया है और एकमात्र खिलाड़ी है जो सोना जीत के लाया है टोक्यो ओलंपिक 2020 में। तो क्या नाम है? नीरज चोपड़ा। बंदे ने भाला ऐसा फेंका कि क्या जीत के लाया है? सोना। ला करके झोला सोना और किसमें फेंक दिया? भारत की झोली में। फटाफट से देख लेते हैं, उत्तर हो जाएगा सी, पी नीरज चोपड़ा। देख लेते हैं इसकी व्याख्या। हाल ही में track and field javelin throw, javelin throw नाम होता है भाला फेंक का, नीरज चोपड़ा ने टोक्यो ओलंपिक 2020 में भारत के लिए स्वर्ण पदक जीता है। किसने जीता है? जेवलिन थ्रो में नीरज चोपड़ा ने। यह ओलंपिक खेलों में भारत का दसवां स्वर्ण पदक है। कौन सा स्वर्ण पदक है? दसवां। इससे पहले भारत ने आठ स्वर्ण पदक हॉकी में जीते हैं। किसमें जीते हैं? हॉकी में। क्या कितने जीते हैं? आठ जीते हैं। और बाकी के, जबकि एक एक स्वर्ण पदक अभिनव बिंद्रा और नीरज चोपड़ा के नाम पर रहा है। एक एक इन दोनों ने जीता है, आठ जीते हम लोगों ने हॉकी में। फटाफट से अगले फैक्ट की ओर बढ़ लेते हैं। इससे पहले 2008 बीजिंग के ओलंपिक में अभिनव बिंद्रा निशानेबाजी में व्यक्तिगत स्वर्ण पदक जीतने वाले भारतीय थे। 2008 में बीजिंग ओलंपिक हुआ था, आप लोगों को शायद याद न हो, 2008 की बात थी। तो ये बात थी, अभिनव बिंद्रा इस समय क्या था, निशानेबाजी में जीत के लाए थे। कौन सा मेडल जीता था? स्वर्ण पदक जीता था। तो स्वर्ण पदक में कौन कौन से कितने लोगों ने जीता है? दस टोटल स्वर्ण पदक जीते हैं, आठ हॉकी में, एक अभिनव बिंद्रा, एक नीरज चोपड़ा। फटाफट से देख लेते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न क्या कहता है, जल्दी से देख लेते हैं। हाल ही में किसने पीएम दक्ष पोर्टल और पीएम दक्ष मोबाइल ऐप लॉन्च किया है? ये एप्लीकेशन है प्रधानमंत्री दक्षता और कुशलता समर्पण योजना के बारे में, ठीक है ना। फटाफट से देख लेते हैं। डॉक्टर वीरेंद्र कुमार, डॉक्टर सर्बानंद सोनोवाल, अश्विनी वैष्णव और प्रहलाद जोशी, इनमें से किसने इस प्लेटफॉर्म को हाल ही में लॉन्च किया है? तो इन्होंने लॉन्च किया है डॉक्टर वीरेंद्र कुमार ने। फटाफट से इसकी व्याख्या की ओर बढ़ लेते हैं, व्याख्या क्या कहती है वो भी देख लेते हैं जल्दी से। केंद्रीय सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्री डॉक्टर वीरेंद्र कुमार ने पीएम दक्ष पोर्टल और पीएम दक्ष मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया है। अब देख लेते हैं इसकी खूबी। इस पोर्टल और ऐप को राष्ट्रीय ई गवर्नेंस डिवीजन एनईजीडी के सहयोग से सामाजिक न्याय और आधिकारिकता मंत्रालय के द्वारा विकसित किया गया है। किसके द्वारा विकसित किया गया है? एनजीडी के सहयोग से और सामाजिक और न्याय अधिकारिता मंत्रालय के द्वारा। इसका उद्देश्य क्या है? पिछड़े वर्गों, अनुसूचित जातियों और सफाई कर्मचारियों के लिए कौशल विकास योजनाओं को सफल बनाना है। मतलब इस प्लेटफॉर्म पर, इस एप्लीकेशन पर क्या रहेगा? इन लोगों का खाका तैयार रहा करेगा, पिछड़ा वर्ग, अनुसूचित जाति और सफाई कर्मचारियों का। ठीक है, फटाफट से इसके अगले फैक्ट की ओर बढ़ लेते हैं। इस पोर्टल के माध्यम से कौशल विकास प्रशिक्षण से संबंधित सभी जानकारियां एक ही जगह प्राप्त कर सकते हैं। मतलब कौशल विकास परीक्षण जो होता है भाई, किसी भी व्यक्ति को जांच और परखा जाता है तो उसका कौशल विकास परीक्षण होता है। तो ये होता है किसका होगा? ये अनुसूचित जाति, पिछड़ा वर्ग और सफाई कर्मी, इन तीनों का एक ही प्लेटफॉर्म पर कौशल विकास परीक्षण किया जाएगा। फटाफट से बढ़ लेते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न बहुत महत्वपूर्ण है, जल्दी से देख लीजिएगा। इसरो नासा का संयुक्त मिशन निसार उपग्रह किस वर्ष लॉन्च किया जाएगा? नाम क्या पूछा जा रहा है? निसार। किसका है ये? इसरो और नासा का ये संयुक्त मिशन है। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, संयुक्त मिशन का नाम दे रहा है तो नाम क्या दे रहा है? निसार का। पहला ऑप्शन है 2022 में, दूसरा है 2023 में, तीसरा है 2024 में, चौथा है 2025 में। फटाफट से हम लोग बढ़ लेते हैं। ये देख लीजिए निसार है ये, ठीक है। अगले जल्दी से फटाफट बढ़ लेते हैं इस उत्तर की ओर। उत्तर क्या कहता है दोस्तों? तो ये उत्तर कहता है कि इसरो ने नासा संयुक्त मिशन निसार उपग्रह को क्या किया है, हाल ही में 2023 में इसे लॉन्च किया जाएगा, पहली बात तो। और देख लेते हैं निसार इसरो और नासा के बीच एक संयुक्त पृथ्वी अवलोकन मिशन है जिसका उपयोग ध्रुवीय क्रायोस्फीयर और हिंद महासागर क्षेत्र सहित पूरी पृथ्वी के वैश्विक अवलोकन के लिए किया जाएगा। मतलब पूरी पृथ्वी का वैश्विक अवलोकन करेगा कौन सा? निसार। और दूसरी चीज, हिंद महासागर क्षेत्र में और ध्रुवीय क्रायोस्फीयर क्रायोस्फीयर में ये अवलोकन करेगा और संयुक्त पृथ्वी अवलोकन मिशन है ये, ठीक है ना। ये तीन फैक्ट हम लोगों को इसमें से मिल चुके हैं। पहली बात कि पृथ्वी का अवलोकन मिशन है ये, और दूसरा ध्रुवीय क्रायोस्फीयर और डुअल हिंद महासागर क्षेत्र, इस पूरे आ, जो निसार उपग्रह है उसके संपर्क क्षेत्र में आएगा। तीसरा वैश्विक अवलोकन के लिए इसका प्रयोग किया जाएगा। चौथा है यह एक dual band radar imaging mission है। कैसा है? Dual band radar imaging mission, जिसमें भूमि, वनस्पति और क्रायोस्फीयर में होने वाले छोटे छोटे बदलावों को देखने के लिए एक पोलरीमेट्रिक और इंटरफेरोमेट्रिक मोड है। मतलब दो दो चीजें हैं, पोलरीमेट्रिक और इंटरफेरोमेट्रिक मोड है। ये क्या होते हैं? ये क्रायोस्फीयर में, ठीक है ना, क्रायोस्फीयर में छोटे बड़े बदलावों को देखने के लिए ये प्रयोग किया जाएगा। चलिए फटाफट से बढ़ लेते हैं आगे अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न क्या कहता है, जल्दी से देख लेते हैं। लोकसभा टीवी और राज्यसभा टीवी का विलय करके क्या नाम रखा गया है? बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, आप इसको जल्दी से लिख लीजिए। क्या नाम प्रश्न पूछा जा रहा है? लोकसभा टीवी और राज्यसभा टीवी का विलय करके, विलय कर दिया है दोनों का, और क्या नाम संयुक्त रख दिया गया है? तो नाम रख दिया गया है, जल्दी से देख लेते हैं। पहला ऑप्शन है संसद टीवी, दूसरा है लोकराज टीवी, तीसरा है सभा टीवी, चौथा है राजलोक टीवी। तो उत्तर देख लेते हैं दोस्तों, उत्तर हो जाएगा अ, क्या नाम है? संसद टीवी। संसद टीवी नाम रख दिया है इन दो, दोनों का भी हाल ही में विलय करके। देख लेते हैं इसकी व्याख्या की ओर। व्याख्या क्या कहती है जल्दी से देख लेते हैं। हाल ही में लोकसभा टीवी और राज्यसभा टीवी का विलय करके संसद टीवी नाम रख दिया गया है। क्या नाम रख दिया गया है? संसद टीवी, जिसकी घोषणा सचिवालय ने 1 मार्च 2021 को आधिकारिक रूप से की है। संसद टीवी के पहले सीईओ रवि कुमार होंगे। मतलब सीईओ कौन होंगे पहले? तो भैया मेरे नाम से इसको याद कर लेना, रवि कुमार के नाम से होंगे ये, ठीक है ना। ये इसके पहले कौन होंगे? सीईओ, ठीक है ना। चलिए फटाफट से बढ़ लेते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न कौन सा है? पांचवा प्रश्न है, जल्दी से बढ़ लेते हैं, महत्वपूर्ण प्रश्न है ये। भारत की पहली अंडर सी सुरंग किस शहर में बनाई जा रही है? तो अंडर सी सुरंग बनाई जा रही है, किस शहर में बनाई जा रही है? पहला ऑप्शन है नई दिल्ली, दूसरा है इलाहाबाद, तीसरा है हरियाणा, चौथा है मुंबई। तो इसका उत्तर हो जाएगा दोस्तों मुंबई में। ये है पहली सुरंग, मतलब अंडर सी सुरंग है ये। और फटाफट से इसकी व्याख्या की ओर बढ़ लेते हैं। व्याख्या क्या कहती है? भारत की पहली समुद्र के नीचे की सुरंग का निर्माण मुंबई में तटीय सड़क परियोजना के एक भाग के रूप में किया जा रहा है। समुद्र के नीचे सुरंग का निर्माण कहाँ किया जा रहा है? मुंबई के तटीय सड़क क्षेत्र पर। अनुमान है कि यह सुरंग 2023 तक, मतलब कब तक की बात हो रही है? 2023 में ये बन करके तैयार हो जाएगी। इन जुड़वा सड़कों की लंबाई कितनी होगी? 2.07 किलोमीटर, 2.7 किलोमीटर होगी भाई ये, और लगभग एक किलोमीटर अरब सागर के नीचे ये होगी। मतलब देखिए कितनी बेहतरीन सुरंग है कि एक किलोमीटर का दायरा ये अरब सागर तक फेंक रही है। दूसरा 2.7 किलोमीटर ये लंबाई होगी इसकी, और ये कब तक बनते तैयार हो जाएगी? 2023 तक। 2023 तक ये बनके तैयार हो जाएगी, तो इसमें जरूर घूम के आना। चलिए देखते हैं फटाफट से अगले प्रश्न की ओर।
प्रश्न क्या कहता है, 6 अप्रैल 2021 में आयोजित सीनियर एशियन रेसलिंग चैंपियनशिप में भारत में क्या स्थान रहा? प्रश्न पूछा जा रहा है। 2021 अप्रैल में एक सीनियर एशियन रेसलिंग चैंपियनशिप हुई थी, उसमें भारत का कौन सा स्थान रहा? पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा। जल्दी से आपके उत्तर की प्रतीक्षा में तो फटाफट से देख लेते हैं, उत्तर हो जाएगा इसका भाई तीसरा। भारत ही में 2021 की सीनियर एशियन रेसलिंग चैंपियनशिप का आयोजन 13 से 18 अप्रैल 2021 को अल्माटी कजाकिस्तान कहां पर किया गया था? प्रश्न बहुत इंपोर्टेंट, फैक्ट बहुत इंपोर्टेंट। कहां पर किया गया था? अल्माटी, और ये कहां पे है? कजाकिस्तान में। कजाकिस्तान में किया गया था। यह एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप का चौंतीसवां संस्करण था। किस, कौन सा संस्करण था? चौंतीसवां। चौंतीसवां संस्करण करा रहे हैं हम किसका? एशियाई कुश्ती का। तो भारत ने 14 पदक जीतकर पदक तालिका में तीसरा स्थान प्राप्त किया था। कितने पदक जीते थे? 14, मतलब 14 पदक जीतने के बाद में भारत का कौन सा स्थान था? तो भैया तीसरा स्थान था ये। पदकों में इन्होंने 5 स्वर्ण पदक, 3 रजत पदक और 6 कांस्य पदक जीते थे। किसने जीते थे? ये जीते थे भारत ने, हमारे देश ने। फटाफट से आगे बढ़ लेते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न क्या कहता है? बहुत महत्वपूर्ण, क्वाड देख लेते हैं। चार देशों का एक समूह है जिसमें भारत, अमेरिका, जापान और चौथा देश। प्रश्न पूछा जा रहा है तो देख लीजिए भाई कौन कौन से हैं? भारत, अमेरिका, जापान और कौन सा देश है? चार देश पूछे गए हैं, तो बताइए भाई चौथा देश कौन सा होगा? तो चौथा देश बताइए। पहला ऑप्शन है ऑस्ट्रेलिया, दूसरा है न्यूजीलैंड, तीसरा है ब्राजील और चौथा है चीन। उत्तर मैं बता देता हूं, आप लोग किसी को बताना नहीं, बता देता हूं ऑस्ट्रेलिया। इसका उत्तर होगा ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया इस क्वाड का एक सदस्य देश है। चलिए बढ़ लेते हैं इसकी व्याख्या की ओर। व्याख्या क्या कहती है वो जल्दी से देख लेते हैं। विदेश मंत्री एस जयशंकर ने क्वाड की एक वर्चुअल मंत्री स्तरीय बैठक में भाग लिया। किसने लिया है? विदेश मंत्री हैं, क्या नाम है? एस जयशंकर। ये पूर्व में आईएएस अधिकारी रहे थे, ठीक है ना। चलिए, क्वाड चार देशों कौन कौन से हैं? भारत, संयुक्त राज्य अमेरिका, जापान और ऑस्ट्रेलिया का एक समूह है, ठीक है। और इसका क्यों, इसको क्यों बनाया गया है क्वाड को, वो भी देख लेते हैं। चीन की आक्रामकता से निपटने और हिंद प्रशांत क्षेत्र की ताकत बढ़ाने के लिए क्वाड एसोसिएशन को वर्ष 2017 पुनर्जीवित किया गया था। 2017 में पुनर्जीवित किया गया था क्वाड को। क्यों? क्योंकि भाई चीन का प्रभाव जो है वो बढ़ता जा रहा है और चीन के प्रभाव को हिंद महासागर में चीन का प्रभाव बढ़ता जा रहा है, उस प्रभाव को रोकने के लिए इस क्वाड संगठन को बनाया गया है। इसमें वही ताकतवर देश लिए गए हैं जो चीन के धुरी विरोधी हैं। कोई बात नहीं, हमें विरोध नहीं करना है, लेकिन आगे बढ़ लेते हैं हम लोग तो अगले प्रश्न पे। आठवां प्रश्न है, बहुत महत्वपूर्ण, आप लोग चाहें तो इसको लिख सकते हैं। क्या है? अगस्त 2021 में टोक्यो ओलंपिक में पुरुषों की फ्री स्टाइल पैंसठ किलोग्राम भार वर्ग में कुश्ती में कांस्य पदक किसने जीता है? तो किस कांस्य पदक इस व्यक्ति ने जीता है? नाम पूछ रहा है भाई वो, नाम क्या है? डोलेत नियाजबेकोव। दूसरा है गुरजीत सिंह हंस, तीसरा है बजरंग पुनिया, चौथा है जॉर्डन बरोज। तो भाई ये है बजरंग बली भारत का, और क्या नाम है इसका? बजरंग पुनिया। तो इस व्यक्ति ने जीता है पैंसठ किलोग्राम कुश्ती में कांस्य पदक, कांस्य पदक जीत के लाया है। और अब फटाफट से देख लेते हैं इसकी व्याख्या की ओर। हाल ही में टोक्यो ओलंपिक 2020 में भारत के पहलवान बजरंग पुनिया ने पुरुषों की फ्री स्टाइल पैंसठ किलोग्राम कुश्ती में कांस्य पदक जीता है। आज कोई कमेंट कर रहा था कि सर इन्होंने भी जीता है, बजरंग पुनिया ने भी जीता है और नीरज चोपड़ा ने भी जीता है, तो बता देता हूं भाई सबने जीता है। देख लेते हैं, पुरुषों की फ्री स्टाइल पैंसठ किलोग्राम कुश्ती में कांस्य पदक जीता है। किसने जीता है? बजरंग पुनिया ने। ठीक है, तो कुश्ती में पूछेगा तो भाई किस किस को नाम बताएंगे? पहलवान है बजरंग पुनिया, ध्यान रखिएगा, ये है बजरंग बली भारत के। चलिए, बजरंग पुनिया ने खेलों में भारत के लिए छठा पदक और देश के लिए चौथा कांस्य पदक जीता है। मतलब इससे पहले भी तीन लोगों ने कांस्य पदक जीत लिया है। चलिए अगले प्रश्न की ओर हम लोग बढ़ लेते हैं। तो अगला प्रश्न क्या कहता है, जल्दी से देख लेते हैं। नवा प्रश्न है, बहुत महत्वपूर्ण, अति महत्वपूर्ण। इनमें से किस मंत्रालय के अंतर्गत रक्षा साइबर एजेंसी की स्थापना की जाएगी? रक्षा साइबर स्थापना, रक्षा साइबर एजेंसी की स्थापना करने की बात हो रही है, किस मंत्रालय के अधीनस्थ होगी? तो मंत्रालय पूछा है, सूचना और प्रसारण मंत्रालय, खेल मंत्रालय, सांस्कृतिक मंत्रालय और रक्षा मंत्रालय। जब भाई बात हो रही है रक्षा साइबर एजेंसी की, तो किस क्या ऑप्शन होगा इसका उत्तर? उत्तर होगा रक्षा मंत्रालय। रक्षा साइबर एजेंसी की बात हो रही है तो रक्षा मंत्रालय ही इसका निर्माण करेगा। जल्दी से देख लेते हैं इसकी व्याख्या की ओर। तो व्याख्या क्या कहती है वो भी हम लोग देख लेते हैं। हाल ही में भारत सरकार द्वारा रक्षा मंत्रालय के तहत रक्षा साइबर एजेंसी, रक्षा साइबर एजेंसी की स्थापना को मंजूरी दे दी गई है। रक्षा मंत्रालय के अंतर्गत इसकी स्थापना की जाएगी। इसका मुख्य उद्देश्य देश में बढ़ रहे साइबर खतरों को कम करना है। देखिए भाई, साइबर खतरे बहुत चल रहे हैं आजकल। आप देख रहे होंगे फेसबुक पर किसी की भी फेक आईडी बना ली जाती है, फेक आईडी बना ली जाती है और क्या करते हैं, और उसकी फेक आईडी बना करके पैसों के लेन देन की बात करते हैं। और वहाँ से फिर कई बार क्या होता है, कहीं व्हाट्सअप हैक हो रहे हैं, कहीं कोई आईडी हैक हो रही है। ये क्या होता है, ये साइबर हमला होता है एक तरीके का, साइबर खतरा होता है एक तरीके का। किसी की ईमेल आईडी हैक कर लेना, कहीं भारत सरकार की मंत्रालय की किसी साइट को हैक कर लेना, ये क्या होता है, साइबर खतरा होता है। और इस साइबर खतरे से बचने के लिए क्या किया जा रहा है, रक्षा साइबर एजेंसी का गठन किया जा रहा है। किसके द्वारा किया जा रहा है, रक्षा मंत्रालय के द्वारा। चलिए, बहुत अच्छी बात है ये। अब बढ़ लेते हैं हम लोग आगे।
12 अगस्त को पृथ्वी अवलोकन उपग्रह ई ओ एस जीरो तीन कहां से लॉन्च किया जाएगा? प्रश्न पूछा जा रहा है। 12 अगस्त को पृथ्वी अवलोकन उपग्रह ई ओ एस जीरो थ्री कहां से लॉन्च किया जाएगा? मतलब आज ही लॉन्च होगा ये। कहां पर से लॉन्च किया जाएगा? तो अंतरिक्ष उपयोग केंद्र सैक, इसरो उपग्रह केंद्र, सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र और विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र। कहां से होगा भाई? ये है ई ओ एस जीरो थ्री। जल्दी से फटाफट इसकी उत्तर की ओर बढ़ लेते हैं। व्याख्या क्या कहती है वो भी हम लोग देख लेते हैं। बारह अगस्त को इसका लॉन्चिंग होगा, मतलब आज। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो ने 12 अगस्त को श्री हरिकोटा के सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से पृथ्वी अवलोकन उपग्रह E O S zero three launch करने की घोषणा की है। हरिकोटा से करेंगे भाई ये, हरिकोटा से कहां से? सतीश धवन केंद्र से। सतीश धवन केंद्र से किस चीज का किया जाएगा? E O S zero three. ये अवलोकन उपग्रह है, इसका उपग्रह का क्या होगा? ये लॉन्च होगा। कहां से होगा? हरिकोटा के श्री सतीश धवन केंद्र से। यह उपग्रह G S L V F ten की चौदहवीं उड़ान ले जाया जाएगा, जो उपग्रह को जियो सिंक्रोनस ट्रांस ऑर्बिट में स्थापित करेगा। ये एक क्षेत्र होता है जियो सिंक्रोनस ट्रांस ऑर्बिट, इस क्षेत्र में क्या करेगा ये? इसकी चौदहवीं उड़ान को ले जाएगा और यहां पर क्या करेगा, इसको स्थापित कर देगा। तो भाइयों ये हो गया आपका आज का Current Affairs. 12 तारीख का Current Affairs हम लोगों ने कर लिया है, मतलब बहुत अच्छे से कर लिया है। तो आगे भी इसी तरह का Current Affairs हम लोग धीरे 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 पढ़ते रहेंगे। डेली जुड़े रहिए, मजा आ जाएगा, प्रश्न कोई भी बाहर नहीं जाएगा, इस बात की गारंटी, जी you for guarantee. चलिए फटाफट से हो गया है हमारा कंप्लीट। अब हम लोग बढ़ लेते हैं कल की ओर। तो अब तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।